हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम लोग सीडीपी पढ़ने वाले हैं, जो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं ये, उसी को इसमें हम लोग हल करेंगे और देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं क्या है बाल विकास व शिक्षा शास्त्र। ठीक है, सीडीपी कहने का मतलब सीडीपी हम लोग हल करने चल रहे हैं पीवाईक्यू। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है और अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करते हैं तो आप सीटेट एग्ज़ाम पास कर सकते हैं, पास हो सकते हैं। ठीक है, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए पहले देखते हैं पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है। यहाँ देखिए, यहाँ से क्या है पहला क्वेश्चन, देखिए यहाँ अभिकथन मतलब कथन दिया गया है और कारण। तो पहला है ये है, क्या है देखिए, एक बच्चा ग्यारह महीने में चलना सीखता है। कितने महीने में? ग्यारह महीने में, जबकि दूसरा बच्चा पंद्रह महीने में चलना सीखता है। तो कारण दिया गया है यहाँ देखिए, आर व्यक्तियों में विकास भिन्न भिन्न दरों पर होता है, कारण दिया है। तो सही विकल्प इससे चुनना है, तो सही विकल्प चुनिए इस, इस इसके आधार पर। तो देखिए, तो कौन सा सही हो जाएगा इसमें से? पहला है ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है ए की, ए होगा या बी। देखिए ए और आर दोनों सही है लेकिन आर सही व्याख्या नहीं है ए की। सी देखिए, सी क्या है, ए सही है लेकिन आर गलत है। यहाँ ए ए टाइप नहीं हुआ है तो यहाँ ए रहेगा, ए सही नहीं है लेकिन आर क्या है यहाँ पे, ए सही है, कहने का मतलब ए सही है लेकिन आर गलत है, यहाँ ए हो गया। और डी में है ए और आर दोनों गलत है। तो इसमें से कौन सा सही हो जाएगा उत्तर? तो उत्तर हो जाएगा आपका ए वाला हो जाएगा, कहने का मतलब ये पहला हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है और आर सही व्याख्या करता है ए की, कहने का मतलब ये कथन भी सही है और इस कथन की व्याख्या के कारण करता है। ठीक है, कहने का मतलब पहला सही है, कौन सा? पहला वाला सही है।
दूसरा देखते हैं, विकास निम्न में से किस पर निर्भर है? तो आनुवंशिक बनावट हो गया पहला, दूसरा भौतिक वातावरण, तीसरा सामाजिक सांस्कृतिक कारक। तो किस पर निर्भर करता है? तो हो जाएगा आपका उत्तर यहाँ देखिए हो जाएगा, कहने का मतलब तीनों तीनों होता है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। कहने का मतलब एक दो तीन, एक दो तीन, कहने का मतलब डी ऑप्शन सही है आपका। आगे देखते हैं तीसरा क्वेश्चन क्या है, किस अवस्था में प्रतीकात्मक खेल बढ़ता है तथा संज्ञानात्मक विकास को समर्थन देता है? शैशवावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था, किशोरावस्था। तो चारों में से कौन सा सही हो जाएगा? किस अवस्था में प्रतीकात्मक खेल बढ़ता है तथा संज्ञानात्मक विकास को समर्थन देता है? तो एक क्या हो जाएगा इसमें तीसरे में? तीसरे में आपका हो जाएगा बी, प्रारंभिक बाल्यावस्था हो जाएगा इसमें। इसके बाद आगे देखते हैं चौथा है, निम्न में से बच्चों के प्राथमिक समाजीकरण की संस्था कौन सी है? तो बच्चों की प्राथमिक पहली समाजीकरण कहाँ से होता है बच्चों का? किताबों और पत्रिकाओं से होता है, या मीडिया से होता है, या धार्मिक संस्थान से होता है, या परिवार से होता है? तो सबसे पहले बच्चा अपने परिवार से ही सीखना शुरू करता है, सबसे पहला समाज उसका परिवार ही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी आपका सही। पांचवा प्रश्न देखिए, एक पाँच वर्ष की बच्ची यह तर्क करने में विफल रहती है कि जब पानी को एक लंबे और संकीर्ण गिलास से एक चौड़े बर्तन में स्थानांतरित किया जाता है तो पानी की मात्रा समान रहती है, पियाले अनुसार इसका क्या कारण है? ठीक है, तो देखिए इसको, पहला है वह प्रतिवर्ती सोच नहीं रख रख सक रखती, ठीक है, टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक है। बी है वह लक्ष्य निर्देशित व्यवहार नहीं कर नहीं कर सकती, ये वाला यहाँ रहेगा। तीसरा है सी है वह प्रतीकों को इस्तेमाल नहीं कर सकती, और डी है वह नकल नहीं कर सकती। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? पांचवें में आपका हो जाएगा ए हो जाएगा आपका, वह प्रतिवर्ती सोच नहीं रख नहीं रखती। ठीक है, पांचवा हो जाएगा, पांचवें का ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, छठा है, लेव वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार हमारी संज्ञानात्मक संरचनाओं की बनावट व हमारी संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं में बदलाव किसके द्वारा होता है? इनाम के द्वारा, सांस्कृतिक उपकरण के द्वारा, स्कीमा के द्वारा, संज्ञानात्मक द्वंद्व द्वंद्व के द्वारा। तो हो जाएगा आपका स्कीमा, सी हो जाएगा सही। छठवें में छठवें में छठवें में क्या हो जाएगा सही? स्कीमा नहीं है इसमें, ठीक है, ए हो जाएगा, बी है, सांस्कृतिक उपकरण, छठे में बी है सही। नेक्स्ट देखते हैं सातवां, वाइगोत्स्की के अनुसार इनमें से कौन सा कारक संज्ञानात्मक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? भाषा है या परिपक्वता या संगठन या संतुलन? तो इसमें से क्या हो जाएगा आपका? हो जाएगा भाषा हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका? भाषा हो जाएगा। आठवां देखिए, समूहों में चर्चा करना, सकारात्मक शिक्षक छात्र संबंध किस कक्षा कक्ष की विशेषता है? तो देखिए, प्रगतिशील कक्षा कक्ष या पाठ्यपुस्तक केंद्रित। तो अगर पाठ्यपुस्तक केंद्रित दिया है तो ये तो गलत मा, गलत माना जाता है, निगेटिव ये है ऑप्शन। ठीक है, व्यवहारवादी कक्षा कक्ष या शिक्षक केंद्रित कक्षा कक्ष। शिक्षक केंद्रित भी गलत माना जाता है क्योंकि बाल केंद्रित कक्षा कक्ष रहता है। ठीक है, तो आठ आठवें का क्या हो जाएगा सही? आठवें में पहला सही हो जाएगा, प्रगतिशील कक्षा कक्ष। आगे चलते हैं, नौवां देखते हैं, बाल केंद्रित कक्षा कक्ष में विद्यार्थी पहला है अपने स्वयं के सीखने में ज़्यादा भूमिका नहीं रखते, ये तो गलत है क्योंकि रखते हैं स्वयं, बाल केंद्रित में स्वयं के सीखने में मतलब खुद से ही सीखते हैं ज़्यादा, ये रहना चाहिए था लेकिन इसमें नहीं दिया है तो ये गलत हो जाएगा। ज्ञान के सक्रिय निर्माता, तो सक्रिय निर्माता, सक्रिय जहाँ पर रहता है तो ये पॉजिटिव रहता है ऑप्शन आपका।
सी है कोरी पट्टी के रूप में देखे जाते हैं, ये भी गलत है, कोरी पट्टी नहीं रहते हैं क्योंकि जब भी बच्चा अपने विद्यालय में छोटा बच्चा जाता है तो कुछ न कुछ अपनी मातृभाषा लेकर जाता है, कुछ न कुछ ज्ञान उनके अंदर थोड़ा बहुत नॉलेज लेकर जाता है, ठीक है, तो कोरी पट्टी नहीं रहता है। डी है निष्क्रिय रूप से शिक्षकों का अनुकरण और अनुसरण करते हैं। निष्क्रिय यहाँ दिया है तो ये भी निगेटिव है, कहने का मतलब हो जाएगा आपका कौन सा, बी सही हो जाएगा। ज्ञान के सक्रिय निर्माता, सक्रिय निर्माता, ठीक है, नौवा में, नौवा में हो जाएगा बी। और इसके आगे चलते हैं, दसवां है कोहलबर्ग के किस चरण में व्यक्ति तर्क करते हैं कि सही कार्यवाही विवेक के स्व चुने हुए नैतिक सिद्धांतों द्वारा परिभाषित की जाती है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा आपका, ए है अच्छी लड़की अच्छा लड़का अभिविन्यास, बी है सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, तीसरा है सी है सामाजिक व्यवस्था बनाने का अभिविन्यास, डी है सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत अभिविन्यास। तो इसमें दसवें में हो जाएगा आपका डी है। ग्यारहवां देखते हैं, हावर्ड गार्डनर के अनुसार वह व्यक्ति जिनमें दूसरों के मनसाओं भावनाओं भावनाओं व्यवहारों को समझने व उनके साथ संबंध बनाने की क्षमता होती है, उनमें कौन सी बुद्धि होती है। दूसरों की भावनाओं को समझने जो समझ समझते हैं तो उनमें होती है कौन सी बुद्धि, प्र, प्रकृतिवादी नहीं, ये प्रकृतिवादी किसान इत्यादि में होती है। अंतर्वैयक्तिक, अंतर्वैयक्तिक स्थानिक कौन से है इसमें से, तो देखिए तो हो जाएगा आपका अंतर्वैयक्तिक, अंतर्वैयक्तिक हो जाएगा। ग्यारह का बी हो गया। इसके बाद आगे चलते हैं, बारहवां देखते हैं। जब बच्चे स्कूल में प्रवेश करते हैं, ए है उन्हें अपनी मातृभाषा में बोलने की अनुमति दी जानी चाहिए क्योंकि अभि अभिव्यक्ति महत्वपूर्ण है। बी है स्कूल की भाषा में न बोलने पर उन पर जुर्माना लगाना चाहिए, तो जुर्माना लगाना एक गलत बात है। सी है उन्हें स्पष्ट रूप से बताया जाना चाहिए कि स्कूल की एक अलग भाषा है, उन्हें अपनी मातृभाषा में बिल्कुल भी नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। तो मातृभाषा में नहीं बोला बोलेगा तो ये भी गलत है क्योंकि बच्चा अपने मातृभाषा में ही ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा मानसिक विकास उसका अपनी मातृभाषा में हो सकता है, ठीक है। और डी क्या है, उनके माता पिता को घर पर भी स्कूल की भाषा का प्रयोग करने के लिए कहा जाना चाहिए। तो इसमें से कौन सा सही हो जाएगा, अपना हो जाएगा ए सही हो जाएगा।
उन्हें अपनी मातृभाषा में बोलने की अनुमति दी जानी चाहिए क्योंकि अभिव्यक्ति महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो अपनी मातृभाषा में ही बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, लड़कों को उपहार में खेलने के लिए अक्सर कार और यांत्रिक ब्लॉक, ठीक है, लड़कियों को गुड़िया व चित्रकारी के संसाधन दिए जाते हैं। यह अनुपयुक्त प्रथा क्या दर्शाती है? तो जेंडर स्थिरता, जेंडर समता, जेंडर पक्षपात, जेंडर सशक्तिकरण। तो मतलब जेंडर पक्षपात हो रहा है यहाँ पे, कहने का मतलब लड़कियों को कुछ अलग दिया जा रहा है, लड़कों को कुछ अलग, तो हो जाएगा जेंडर पक्षपात हो जाएगा। सी ऑप्शन सही हो जाएगा तेरहवें का सी। चौदहवां देखिए, एक शिक्षिका को बच्चों के अपने आप से बात करने व्यक्तिगत वाक्य क्या प्रतिक्रिया देनी चाहिए? उसे हतोत्साहित कर करना चाहिए क्योंकि वह आत्मकेंद्रीयता को बढ़ावा देता है। बी है, उसे हतोत्साहित करना चाहिए क्योंकि इसके द्वारा बच्चा अलग खुद का ध्यान भंग करता है। तो हतोत्साहित जहाँ पर है तो ये गलत हो जाएगा पहले ही। सी है, उसे प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि इससे स्वनियमन सुसाधित होता है। और डी क्या है, उसे प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि इससे शिक्षक की जिम्मेदारी खत्म होती है। तो शिक्षक की जिम्मेदारी खत्म थोड़ी होती है, शिक्षक की भी जिम्मेदारी हो रहती है। तो आपका सही हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा सही, चौदहवें का सी हो जाएगा सही। पंद्रहवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन कक्षा में सवाल पूछने के संदर्भ में सही नहीं है? देखिए, विद्यार्थियों से प्रश्न के उत्तर पूछने का मुख्य उद्देश्य उनका परीक्षण करना है। बी है, विश्लेषणात्मक प्रश्न पूछने से विद्यार्थियों को समालोचन चिंतन में मदद मिलती है। सी है, विद्यार्थियों को कक्षा में प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। डी है, वह प्रश्न जो विवेचन और अनुप्रयोग न पर आधारित हो उच्चतर श्रेणी के चिंतन कौशलों को बढ़ावा देते हैं। तो इसमें से आपका पंद्रहवें में क्या हो जाएगा? पंद्रहवें में हो जाएगा आपका विद्यार्थियों से प्रश्न पूछने का मुख्य उद्देश्य उनका परीक्षण करना। ठीक है, परीक्षण करते हैं, ये सही हो जाएगा पंद्रहवें का आपका। सोलहवां देखिए, समावेशी शिक्षा में समावेशी शिक्षा में लिए निम्न में से कौन सहायक है? शिक्षा के लिए यहाँ रहना चाहिए। समावेशी शिक्षा के लिए निम्न में से कौन सहायक है? तो पहला है विद्यार्थियों के बीच प्रतिस्पर्धा की भावना, बी है लचीलापन पाठ्यक्रम और अनन्य अनन्य अनम्य स्कूल कैलेंडर। तो कहीं कहीं टाइपिंग में मिस्टेक है तो ये आप लोग समझ लीजिए। सी है विद्यार्थियों की आवश्यकताओं के अनुसार उचित आवास। डी है सख्त शिक्षक केंद्रित शिक्षा शास्त्र। तो सोलहवें में आपका कौन सा हो जाएगा? सोलहवें में हो जाएगा आपका सी हो जाएगा। ठीक है। सत्रहवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन किसी व्यक्ति के हाथ से आंख के तालमेल, संतुलन और शारीरिक निपुणता की क्षमता को प्रभावित करता है? तो गुणज वैकल्य, पठन वैकल्य, भाषा वैकल्य, गति समन्वय वैकल्य। तो इसमें से सत्रहवें में से कौन सा हो जाएगा आपका? आपका हो जाएगा सत्रहवें में डी हो जाएगा। अठारहवां देखिए, उन विद्यार्थियों के सफल समावेशन के लिए जिन्हें दृष्टिबाधिता है, क्या है दृष्टिबाधिता, एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए? ए है आसपास की चित्र रूपी सामग्री में मौखिक स्पष्टीकरण जोड़ें। बी है इन विद्यार्थियों को हस्तलिखित नोट्स दें। हस्तलिखित नोट्स देने से कोई लाभ नहीं होगा क्योंकि जब वो देख ही नहीं पा रहा है तो लिखित नोट्स देने से वो पढ़ ही नहीं पाएगा। सी है विषय वस्तु को पढ़ने के लिए केवल ब्लैक बोर्ड का प्रयोग करें। ब्लैक बोर्ड पर वो देख ही नहीं पा रहा है तो ब्लैक बोर्ड से क्या मतलब है उसे। डी है उन्हें स्कूल के एक अलग संकाय में दाखिला दें। तो आपका ये हो जाएगा, ए हो जाएगा सही। आसपास की चित्र रूपी सामग्री में मौखिक स्पष्टीकरण जोड़ें। अठारहवां का ए हो जाएगा आपका। तो आगे चलते हैं, उन्नीस का हो जाएगा। देखिए उन्नीस में जनजाति समुदायों के विद्यार्थियों के सफल समावेशन के लिए एक शिक्षिका को निम्न में से किससे बचना चाहिए? उनके दैनिक जीवन और परिवेशन से उदाहरण शामिल शामिल करना। बी है उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ को महत्व और सम्मान देना।
सी है पाठ्यक्रम में उनकी सांस्कृतिक उनकी संस्कृति में प्रचलित लोकगीतों को लोकगीतों और गीतों को शामिल करना। डी है संप्रत्यों को पढ़ाना जो उनके जीवन के लिए पूरी तरह अप्रासंगिक है। तो उन्नीसवें में आपका हो जाएगा डी हो जाएगा, उन्नीसवां हो गया। बीसवां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दी गई दिव्यांगता और संबंधित विद्यार्थियों के समावेशन हेतु यथोचित समायोजन रणनीति का सही युग्म है? तो ये है ध्यान न्यूनता, अति क्रियाशीलता विकास, लंबी अवधि की फिल्में दिखाएं। बी है स्वलीनता, जितना हो सके एक ही समय सारणी दिनचर्या। सी है पठन वैकल्य, जटिल गणना पर आधारित प्रश्न दें। डी है वाकबाधिता, मूल्यांकन के केवल मौखिक रूप को स्वीकार करें। तो केवल जहाँ पर आ गया तो गलत हो जाएगा। और जटिल गणना पर आधारित तो जटिल नहीं देना चाहिए ज़्यादा। स्वलीनता जितना हो सके एक ही समय सारणी दिनचर्या, तो हो जाएगा आपका बी सही हो जाएगा, बीस का बी सही हो जाएगा आपका। इक्कीस में है अभिकथन है और कारण है, तो इसको इसी के द्वारा हल करना है। तो देखिए, शिक्षकों को निर्णय लेने में विद्यार्थियों को शामिल करना चाहिए और कक्षा में सक्रिय भागीदारी को प्रोत्साहित करना चाहिए। ठीक है, तो विद्यार्थियों को शामिल तो करना चाहिए और भागी सक्रिय भागीदारी कक्षा में प्रोत्साहित करना चाहिए, कक्षा में सक्रिय भागीदारी को प्रोत्साहित करना चाहिए। और इसका कारण देखिए दिया है क्या, अधिगम शिक्षक द्वारा विद्यार्थी को सीधे स्थानांतरित किया जाता है। तो इसमें से क्या सही हो जाएगा देखिए, तो इसमें से आपका सही हो जाएगा, आपका सी सही हो जाएगा, मतलब ए सही है, ए सही है और आर, लेकिन आर गलत है।
बाईसवां देखिए, विद्यार्थी निम्न में से किसे नए ज्ञान के निर्माण का आधार बनाते हैं? जो उनके द्वारा पहले से ही समझा और माना जाता है, या जो उनके लिए अस्पष्ट अस्पष्ट और अप्रासंगिक है, या जो उनके लिए पूरी तरह से पर, अपरिचित अज्ञात है, या जो उनके वर्तमान संज्ञानात्मक स्तर से बहुत परे है। तो ये सब तो इसमें से हो जाएगा आपका जो उनके द्वारा पहले से ही समझा और माना जाता है, ये ये सही हो जाएगा बाईस का। तेईस देखिए, सीखने के सामाजिक संदर्भ के संदर्भ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है। ठीक है, तो पहला देखिए, सब संप्रेक्षण व अंतः क्रिया सीखने के लिए महत्वपूर्ण है। बी, सीखने का सही कार्य व्यक्ति द्वारा उनके दिमाग में किया जाता है। सी है, विद्यार्थी स्कूल में अपनी संस्कृति से बहुत सी समझ लेकर आते हैं, तो लेकर आते ही हैं। जब विद्यार्थी एक दूसरे की सहायता करते हुए सहयोगात्मक रूप से काम करते हैं तो उनका अधिगम सुदृढ़, प्रबलित व परिष्कृत होता है। तो इसमें से आपका हो जाएगा नकारात्मक है ना, नहीं पूछा है, तो तेईस में हो जाएगा आपका क्या, बी हो जाएगा। सीखने का सही कार्य व्यक्ति द्वारा उनके दिमाग में किया जाता है, तो यही आपका इसमें हो जाएगा। प्रश्न नंबर चौबीस देखिए, निम्न में से कौन सा कारक विद्यार्थियों की असफलता के लिए जिम्मेदार है? असंदर्भित पाठ्यक्रम, विषय वस्तु को प्रस्तुत करने के विविध तरीके, विद्यार्थी केंद्रित गतिविधियां, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का मान। तो आपका इसमें हो जाएगा सही कौन सा, असफलता के लिए जिम्मेदार क्या है, ये हो जाएगा आपका। इसके बाद पच्चीसवां देखिए, प्रभावी अधिगम के लिए शिक्षार्थी की खाली स्थान भागीदारी की आवश्यकता होती है। सक्रिय, विनम्र, आंशिक, निष्क्रिय। तो इसमें से हो जाएगा सक्रिय भागीदारी की आवश्यकता रहती है। ठीक है, निष्क्रिय नहीं सक्रिय, इसमें सक्रिय हो जाएगा। छब्बीसवां देखिए, अधिसंज्ञानात्मक कौशल चिंतन और अधिगम को नियमित करते हैं, संज्ञान और समस्या समाधान को प्रभावित नहीं करते, केवल विषय वस्तु के रटने पर निर्भर रह निर्भर हैं। तो रटना तो जो रटंत विद्या नहीं है, मतलब रटने पर बल नहीं दिया जाता है, अगर रटना दिया है जहाँ पर वो गलत माना जाता है। विद्यार्थियों के संज्ञानात्मक विकास की देरी को दर्शाता है। तो आपका इसमें हो जाएगा छब्बीसवां में हो जाएगा आपका ए, चिंतन और अधिगम को नियमित करते हैं। सत्ताईसवां देखिए, त्रुटियों के बारे में निम्न निम्न में से कौन सा कथन सही है? यहाँ त्रुटियों रहेगा, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, त्रुटियों रहेगा यहाँ पे। यहाँ ये है अधिगम प्रक्रिया में त्रुटियों की कोई भूमिका नहीं होती, तो अधिगम प्रक्रिया में त्रुटियों की भूमिका होती है। बी है एक शिक्षक को विद्यार्थियों के त्रुटि करने के व्यवहार को इनाम और संज्ञा देकर खत्म करना चाहिए। ये गलत बात है, बार बार छोटी छोटी गलतियों पर इनाम नहीं दे, मतलब छोटी छोटी चीज़ों के लिए इनाम नहीं दिया जाता है। अगला देखिए, त्रुटियों पर चर्चा और विश्लेषण द्वारा उन्हें अर्थपूर्ण अधिगम में बदला जा सकता है। डी देखिए, विद्यार्थी अपनी त्रुटियों की स्वयं खोज और सुधार करने में सक्षम नहीं होते, तो ये तो गलत है भाई, विद्यार्थी त्रुटियां करके सीख सीखते हैं। तो इसमें से हो जाएगा आपका सही कौन सा, सी हो जाएगा, त्रुटियों पर चर्चा और विश्लेषण द्वारा उन्हें अर्थपूर्ण अधिगम में बदला जा सकता है। अट्ठाईसवां देखिए, अधिगम और सूचना प्रसंस्करण एवं संवेगों और प्रवृत्ति का संबंध किस प्रकार का है? तो अधिगम और सूचना प्रसंस्करण संवेगों से काफ़ी हद तक प्रभावित होते हैं। बी है संवेग और अधिगम और सूचना प्रसंस्करण का एक दूसरे से कोई संबंध नहीं है। नका सकारात्मक संवेग अधिगम और सूचना प्रसंस्करण को सकारात्मक रूप से प्रभावित करते हैं। डी है नकारात्मक संवेग अधिगम और सूचना प्रसंस्करण को सकारात्मक रूप से प्रभावित करते हैं। तो अट्ठाईस में आपका हो जाएगा ए ही होगा आपका। उनतीस देखिए, उनतीस नंबर पे एक विद्यार्थी कुछ संप्रतियों के बारे में अपनी जिज्ञासा को संतुष्ट करने के लिए किताबें पढ़ रहा है, यह किस तरह के लक्ष्य का उदाहरण है? तो देखिए पहला है महारत हासिल करने की दिशा में उन्मुख, बी है परिहार उन्मुख महारत लक्ष्य, सी है प्रदर्शन की दिशा में उन्मुख लक्ष्य, डी है परिहार उन्मुख प्रदर्शन लक्ष्य। तो आपका ये हो जाएगा पहला, महारत हासिल करने की दिशा में उन्मुख लक्ष्य। ठीक है, आगे चलते हैं, अंतिम देखते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का केंद्र बिंदु है कठोर पाठ्यक्रम, शिक्षा शास्त्र और मूल्यांकन, बहुविषयकता और समग्र शिक्षा, परीक्षा की ओर और उसके लिए सीखना, आकलन के लिए योगात्मक तरीकों को अपनाना। तो आपका हो जाएगा आपका क्या, बहुविषयकता और समग्र शिक्षा, ए हो जाएगा आपका, बी हो जाएगा। तो यही था आज का वीडियो, और आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसी तरह के previous year question paper हल करिए, इससे आपकी तैयारी बेहतर हो जाएगी। ठीक है, तो हम मिलते हैं आप सभी से फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।